आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मटर की दाल की रेसिपी, जो कि विंटर्स में बहुत ही टेस्टी लगने वाली है, क्योंकि विंटर्स में बहुत ही टेस्टी वाले मटर आते हैं, आप सभी जानते ही हैं। और फ्रेश मटर की दाल ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आप एक बार इसे ट्राई करके देखेंगे तो आपको ज़रूर पसंद आने वाली है। तो चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये दो कप हरे मटर लिए हुए हैं और ये बिल्कुल फ्रेश है। मैंने इन्हें अच्छे से वॉश कर लिया है एक बार पानी से और इसके बाद हम इसे बॉईल करने वाले हैं। तो बॉईल करने के लिए मैं यहाँ पर दो कप मटर ली है तो दो कप ही पानी ऐड कर रही हूँ और इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करके हम इसे अच्छे से बॉईल कर लेंगे या फिर आप चाहें तो कुकर में दो सीटी भी लगा सकते हैं। तो बस मैं आपको बता रही हूँ कि अच्छे से इसे मैंने वॉश कर लिया है तो अब मैं इसे फिर से वॉश नहीं करने वाली हूँ और एज इट इज़ मैंने इसे ट्रांसफ़र कर दिया है कुकर के अंदर। तो थोड़ा सा नमक मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है और इसे हम अच्छे से दो सीटी आने तक बॉईल करेंगे। और जब तक मसाला बना लेते हैं हम तो मसाले के लिए मैंने यहाँ पर ये लहसुन लिया हुआ है, थोड़ी सी अदरक, थोड़ा सा प्याज और एक हरी मिर्च मैंने यहाँ पर ली हुई है और इसे हमें एकदम फाइनली चॉप कर लेना है। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर ये दो बड़े टमाटर लिए हैं, क्योंकि टमाटर का फ्लेवर मटर की दाल में बहुत ही अच्छा आता है। इसे भी हम बिल्कुल अच्छे से चॉप कर लेंगे या फिर पेस्ट बना लेंगे। तो अब मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई में ऑयल में हम यहाँ पर कुछ खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे। और इसके साथ ही मैंने थोड़ा सा जीरा ऐड किया है। और जब ये अच्छे से भुन जाए तो उसके बाद हम यहाँ पर ये चॉप किया हुआ अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट ऐड कर देंगे। इसी तरह से आपको इसे या तो प्योरे कर लेना है या फिर इसी तरह से बिल्कुल फाइनली चॉप करना है। और इसे हमें अच्छे से दो से तीन मिनट तक भूनना है, तब तक कि अच्छे से खुशबू ना आने लगे और प्याज का कलर हल्का चेंज ना हो जाए। अब मैं यहाँ पर ये सूखे मसाले ऐड कर रही हूँ तो थोड़ी सी मैंने लाल मिर्च ली है, हल्दी पाउडर। इसके साथ थोड़ा सा यहाँ पर मैं ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर रही हूँ ताकि कलर अच्छा आए। ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है। और यहाँ पर मैं दो चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और थोड़ा सा मैंने नमक भी ऐड किया है। नमक आपको ज़्यादा ऐड नहीं करना है क्योंकि हमने मटर को बॉईल करते टाइम ही नमक ऐड किया था। और इसके बाद इस तरह से पानी डालकर इसका हमें एक पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। तो जितने में आपके ये प्याज लहसुन भुनकर तैयार होंगे, इतने में ये पेस्ट भी बन जाएगा। और जब ये अच्छे से भुन जाए तो हम यहाँ पर ये पेस्ट को ऐड कर देंगे।
ऐसा करने से मसाले बिल्कुल भी जलते नहीं हैं और इसे हमें अच्छे से पकाना है। और मैं ये सारा प्रोसेस एकदम हाई फ्लेम पे कर रही हूँ ताकि जो इसका कलर है, इसका टेक्सचर है, वो बिल्कुल ढाबा स्टाइल दाल जैसा आए। और मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया है मसाले को वॉश करके और इसे हम फिर से एक से दो मिनट के लिए पकाने वाले हैं। और जब इस तरह से आपको ये ऑयल रिलीज़ होता दिख जाए तो हम यहाँ पर टमाटर भी ऐड कर देंगे, जो हमने इस तरह से प्योरे करके रखा हुआ है। और अब हम इसे फिर से चार से पाँच मिनट के लिए पकाएँगे, जब तक कि ये ऑयल अच्छे से सेपरेट ना कर दे और मसाला हमारा पककर तैयार ना हो जाए। आप देख सकते हैं कि अभी इसकी क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा है, बट जब ये अच्छे से पक जाएगा तो इसकी क्वांटिटी काफ़ी कम हो जाएगी। और यहाँ पर हमारे जो मटर है वो भी बॉईल हो चुके हैं। तो ये देखिए मैं इसे अच्छे से चेक कर रही हूँ। तो ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। तो ये देखिए मसाला जो है वो बिल्कुल अच्छे से भुनने लगा है और ऑयल आप देख ही सकते हैं कि साइड में रिलीज़ होना स्टार्ट हो गया है। तो इसी तरह का मसाला हमें चाहिए और उसके बाद हम ये जो मटर हमने बॉईल किए थे वो इसमें ऐड कर देंगे। पानी को आपको बिल्कुल भी नहीं निकालना है, जो पानी था वो एज it is आपको इसके अंदर डाल देना है और इसे अच्छे से मिक्स करना है और उसके बाद तीन से चार मिनट के लिए हमें बॉईल होने देना है। अभी हम इसमें और पानी ऐड नहीं करेंगे, पहले इसे इसी तरह से बॉईल होने देंगे। तो तीन चार मिनट हो चुके हैं, अच्छे से ये बॉईल हो चुका है। अब इसके बाद आपको जितना पानी इसमें चाहिए, जितना क्वांटिटी आप इसमें पानी ऐड करना चाहते हैं वो ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर आधा कप पानी ऐड किया है और इसे अच्छे से बॉईल होने देंगे। और जब ये बॉईल हो जाए तो हम यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे। ये हमारी मटर की दाल जो है वो बनकर तैयार हो जाएगी। बस इस तरह से आप इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप एक बार इसे बनाकर देखिए, सभी को बहुत पसंद आएगी। तो अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर देना। और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। पास वाले बेल आइकन को प्रेस कर, इससे आपको मेरे वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।